हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? Welcome to the new session of 2021। जो भी बच्चे नाइन्थ से प्रमोट होके 10th में आए हैं बोर्ड के एग्जाम, मतलब एग्जाम्स देके, सिंपल बात है, तो बोर्ड के एग्जाम के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि 10th और 12th का बोर्ड अभी तक नहीं हटा है। ओके, और एग्जाम्स ये मत सोचना कि अब की बारी डिले हो जाएंगे, क्योंकि गवर्नमेंट को अब पता है एग्जाम्स कैसे लेने हैं। ये तो हो गई डराने वाली बात, लेकिन डरना क्यों है यार, हम बैठे हैं ना। आपको सारे के सारे साइंस के जितने भी कॉन्सेप्ट है, इवन हो सका तो मैं मैथ्स के भी लेके आऊँगा, साइंस के जितने भी कॉन्सेप्ट है उनके सारी की सारी चीज़ें इस चैनल पे मैं कंप्लीट करवाऊंगा। आपका प्यारा सा सर Keshav Bhardwaj. ओके, सो यहाँ पे हम क्या डिस्कस करेंगे, हम सारा का सारा सबसे पहले तो सिलेबस करेंगे। ओके, उसके बाद उसके एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर, चिंता ना करो ये सारा मैं ही करवाऊंगा। प्लस उसके एक्स्ट्रा क्वेश्चंस जितने बनते हैं, लखमीर सिंह, अरिहंत वगैरह वगैरह, अलग अलग बुक्स हैं, ठीक है। प्लस लास्ट में क्या होगा, बोर्ड्स के अंदर जो क्वेश्चन आ चुके हैं पुराने, तो ये सारा का सारा पीडीएफ फॉर्म में भी आपको मिलेगा, टेंशन ना लो, अपन बैठा है, ठीक है। लेकिन आज हम क्या शुरू करने वाले हैं, आज हम चैप्टर फर्स्ट से शुरू करने वाले हैं कि चैप्टर फर्स्ट क्या है, Chemical Reaction and इक्वेशन, ये क्या बीमारी है, Chemical Reaction क्या होता है और इक्वेशन क्या होती है। ओके, सो अगर आप मेरे को फॉलो करना चाहते हैं सोशल मीडिया पे तो ये मेरे हैंडल है, Facebook पे मेरा नाम है Keshav Bhardwaj जीरो वन, मतलब जीरो वन नहीं है, ये यूजर हैंडल है मेरा। ओके, उसके बाद टेलीग्राम पे अगर इस चैनल पे आप मेरे साथ जुड़ जाओगे तो आपको सारे के सारे जितनी भी वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन प्लस पीडीएफ वीडीएफ जो आपको चाहिए स्टडी मटेरियल यहाँ मिल जाएगा। एनसीईआरटी की बुक्स, लखमीर सिंह वगैरह वगैरह यहाँ मिल जाएंगे। अगर आपको ये चैनल नहीं मिलता है तो प्लीज़ इस नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं इस चैनल का लिंक आपको दे दूंगा। ओके, तो आगे चलते हैं। पहला चैप्टर इसमें है क्या, देखो हर चैप्टर का पहले इंट्रोडक्शन हम पढ़ते ही हैं, उसके बाद Chemical Reaction क्या होती है और उसकी इक्वेशन कैसे लिखते हैं, और जब लिख दी तो क्या हर केमिकल इक्वेशन जो होती है वो बैलेंस्ड होती है, बैलेंस क्या होती है वो भी देखेंगे, कितने टाइप की केमिकल रिएक्शंस होती हैं, और लास्ट में कोरोजन और रेंसिडिटी क्या होता है, ये हम सेकेंड पार्ट में पढ़ेंगे। ओके, आज हम सिर्फ बेसिक बेसिक चीज़ें पढ़ेंगे, उसके बाद हम थोड़ा एडवांस लेवल पे जाते जाएंगे। हर चैप्टर की लगभग लगभग आपको आठ से नौ वीडियोस मिलेंगी कम से कम, जिनके अंदर complete chapter plus NCERT question etcetera etcetera ये सारी चीज़ें डिस्कस हम यहाँ पे बैठ के करेंगे। ओके, तो सबसे पहला इंट्रोडक्शन, क्या होता है Chemical Reaction, उससे पहले केमिकल चेंजेस और फिजिकल चेंजेस क्या होते हैं। फिर ऐसे चेंजेस जो टेम्परेरी हो नेचर में, यानी रिवर्सेबल हो, टेम्परेरी चीज़ वही होगी ना जो बाद में <clears throat> change कर सके, यानी रिवर्सेबल हो, प्लस जिसमें कोई नया सब्सटेंस ना बन रहा हो। जैसे कि ये पेन है, अगर इस पेन को मैं तोड़ दूं तो क्या बनेगा, पेन नहीं रहेगा ना, कोई नई चीज़ तो बनी नहीं, इसकी प्रॉपर्टीज़ भी चेंज नहीं हुई, जैसा ये पहला पेन था वैसा ही है। ओके, मतलब सबके मेरे पास दो पेन हो गए एक टाइप से, इसको वापस मैं जोड़ सकता हूँ फेविक्विक लगा के, बिल्कुल। तो ये कैसा चेंज हुआ, फिजिकल चेंज। फिजिकल चेंज में आप कह सकते हो उसका बाहरी स्ट्रक्चर चेंज हुआ है। केमिकल चेंज क्या होता है, केमिकल चेंज एक टाइप से परमानेंट चेंज होता है, यानी वो रिवर्सेबल नहीं होते, इरिवर्सेबल होते हैं। कैसे होते हैं, इरिवर्सिबल। ओके, और कैसा होता है, इसमें जो पेरेंट है यानी जो रिएक्टेंट है अपनी सारी की सारी प्रॉपर्टीज को लूज करके एक नया ही सब्सटेंस बना लेता है। ओके, अभी समझ में नहीं आया, कोई टेंशन की बात नहीं, अभी आ जाएगा। जैसे इसका एग्जांपल देख लो, मैंने अभी बताया पेंसिल है, पेंसिल को अगर मैं तोड़ दूं तो अब मैं क्या है यहाँ से भी पेंसिल बना सकता हूँ, यहाँ से भी बना सकता हूँ, बचपन में करते थे ना। अगर मैं इसको यहीं से जोड़ दूं तो वापस से पेंसिल बन जाएगी, यानी ये कैसा प्रोसेस है, रिवर्सिबल प्रोसेस है ना, ठीक है, रिवर्स कर सकते हैं इसको। उसके बाद जैसे बटर है, बटर को मैं पिघला दूं, क्या बन जाएगा, मतलब लिक्विड फॉर्म में बन जाएगा, सॉलिड से लिक्विड में। इसको वापस मैं सॉलिड कर सकता हूँ, जमा दो यार। सेम आइस को मैं वाटर में कन्वर्ट कर सकता हूँ, वाटर से आइस में। यानी ये कैसे है, इसमें कोई नया सब्सटेंस बन रहा है, ये भी पानी था, ये भी पानी है, ये भी बटर है, ये भी बटर है, ये भी पेंसिल है, ये भी पेंसिल है, कोई नया सब्सटेंस नहीं बना। जबकि केमिकल चेंजेस में क्या होता है, एक नया सब्सटेंस बनता है जिनकी प्रॉपर्टीज बिल्कुल की बिल्कुल अलग होती है। जैसे वुड है, वुड को मैंने जला दिया, ठीक है, तो क्या बना, ऐश बन गया, राख बन गई। क्या राख से मैं वापस वुड बना सकता हूँ? नहीं। यानी किस टाइप का प्रोसेस है, इरिवर्सिबल, ठीक है, इरिवर्सिबल, ठीक है, इरिवर्सिबल। और क्या हो रहा है, एक नया सब्सटेंस फॉर्म हो रहा है। अब राख जो है उसकी प्रॉपर्टी और वुड की प्रॉपर्टी बिल्कुल अलग है, प्लस राख के साथ साथ क्या बना, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। इन सबको मैं चाहे कैसे जोड़ दूं, फेविक्विक से जोड़ दूं, ये वापस से वुड नहीं बन सकते। जैसे कि आपने देखा होगा केक है, क्या केक से जो इंग्रेडिएंट, जिन इंग्रेडिएंट से केक बना है उनसे हम वापस मतलब इसको रिवर्स कर सकते हैं, केक से वापस वो इंग्रेडिएंट निकाल सकते हैं? नहीं निकाल सकते। अंडे का ऑमलेट तो बन सकता है, क्या ऑमलेट से अंडा बन सकता है? बिल्कुल भी नहीं। तो इरिवर्सिबल है। प्लस ये जो नई चीज़ बनी है, ठीक है, इसकी प्रॉपर्टीज पहली वाली से अलग है। तो ये सारी चीज़ें होती है physical changes and chemical changes. Tension ना करो, इसके जो नोट्स हैं वो आपको मिल जाएंगे। आप आराम से जो चीज़ मैं कहूँगा आप लिखो, अच्छा रहेगा। नहीं लिखोगे नोट्स की फोटोकॉपी करा के आप आराम से उन चीज़ों को नोट डाउन कर सकते हो, जो जो एक्स्ट्रा चीज़ें होंगी, क्योंकि नोट्स में हर एक चीज़ आप डाल नहीं सकते। ओके, आगे चलते हैं। ये मैंने डिफरेंस यहाँ पे बता रखे हैं, आप इसे देख सकते हैं। आगे आ जाते हैं, एक सेकेंड। ओके, तो Chemical Reaction क्या होती है? Chemical Reaction एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंस आपस में रिएक्ट करके एक या एक से ज़्यादा नए सब्सटेंस बनाते हैं जिनकी प्रॉपर्टी अपने रिएक्टेंट से, मतलब यानी जो पेरेंट से बिल्कुल अलग होगी। यानी, यानी ए और बी मिलके कोई कंपाउंड बना रहे हैं सी और डी, इन दोनों की प्रॉपर्टी इनसे अलग होंगी। ए बी को क्या कहेंगे हम? रिएक्टेंट्स, यानी जो आपस में रिएक्ट कर रहे हैं। सी डी को हम क्या कहेंगे? इनको हम कहेंगे प्रोडक्ट्स। ओके, और रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट की जो प्रॉपर्टीज है वो प्योरली अलग मिलेंगी, कोई सेम नहीं होंगी। फॉर एग्जाम्पल अभी हम आगे देखेंगे। या फिर आप इसे क्या कह सकते हो, ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें पुराने बॉन्ड्स टूटते हैं और नए बॉन्ड्स बनते हैं। ओके, आगे चलते हैं, इसका एग्जाम्पल देख सकते हो। आपको कहीं पे भी Chemical Reaction होते हुए दिखेगी तो उसके अंदर कुछ एक चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि उनका स्टेट चेंज हो जाना। फॉर एग्जाम्पल हाइड्रोजन क्या होता है, एक गैस होती है। ऑक्सीजन क्या होती है, एक गैस होती है। लेकिन जब हाइड्रोजन को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हम बर्न करते हैं, ठीक है, तो क्या बनता है, वाटर। वाटर क्या होता है यार, एक लिक्विड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे गैस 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 और यहाँ से क्या बन गया, लिक्विड, यानी गैस से लिक्विड में चेंज हो गया, स्टेट चेंज हो गई। प्लस कई बार कलर चेंज हो जाता है, जैसे कि लेड नाइट्रेट को, लेड नाइट्रेट को आप जब हीटअप करते हो तो वो लेड ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है। इसका कलर अलग होता है, इसका कलर अलग होता है, ओके। या फिर कोई गैस इवॉल्व हो रही है, जैसे इसी में देखोगे ना तो नाइट्रेट से नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनेगा, तो गैस भी निकलेगी, ये ब्राउन कलर की गैस होती है। टेम्परेचर चेंज हो जाना, अब ये देखो जो पहली रिएक्शन बताई है ना, इसमें एक टाइप से हीट निकल रही है, तो आप कह ही सकते हैं कि टेम्परेचर भी तो चेंज हुआ, इनका टेम्परेचर अलग था, इनका टेम्परेचर अलग है, ओके। आगे चलते हैं, केमिकल इक्वेशन क्या होती है। जो Chemical Reaction लिखी है ना, उसको ही हम केमिकल इक्वेशन की फॉर्म में, उनके सिंबल्स की फॉर्म में डोनेट कर, आ, हम उसे रिप्रेजेंट करें, वही हो गया symbolic representation of chemical reaction is chemical equation. जैसे कि यूजुअली क्वेश्चंस आपको कैसे मिलेंगे, ठीक है, जो आपके एनसीईआरटी के अंदर भी है कि magnesium react with oxygen and give magnesium oxide, ऐसे करके लैंग्वेज में आपको मिलेगा, ओके। तो आप मैग्नीशियम पूरा हमेशा थोड़ी ना लिखोगे, इतने में तो टाइम वेस्ट बहुत होएगा। तो इसके सिंबल क्या होता है, M G, M G react with oxygen and gives M magnesium oxide. अब कईयों को ये समझ में नहीं आएगा मैग्नीशियम ऑक्साइड का फॉर्मूला ऐसे कैसे, यार तुमने नाइन्थ में पढ़ा था मैग्नीशियम, और किसी का भी फॉर्मूला लिखना हो मतलब कैसे बना ये, तो सीधी बात है इसकी वैलेंसी यहाँ, इसकी वैलेंसी यहाँ, दोनों की वैलेंसी दो दो है, कट के क्या हो जाएगा एक, ये यहाँ गया, ये यहाँ गया। या फिर आप जैसे कि वाटर और अभी हमने देखा था सॉरी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रिएक्शन देखी थी, तो हाइड्रोजन की वैलेंसी कितनी होती है दो, इसको हटा दो एक बारी, और सॉरी यार क्या हो रहा है, एक सेकेंड, हाँ, तो हाइड्रोजन की वैलेंसी होती है एक, इसकी कितनी होती है दो, गलती हो गई, गलती से मिस्टेक हो गई, छोड़ो यार। तो हाइड ऑक्सीजन की वैलेंसी होती है दो, इसकी होती है एक, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो फॉर्मूला क्या बना एच टू ओ, ओके। तो ये बनते हैं। आगे चलते हैं कि Chemical Reaction को, केमिकल इक्वेशन को बैलेंस कैसे किया जाता है, ठीक है। तो इसको बैलेंस कैसे किया जाता है, इसका प्रिंसिपल क्या है। सबसे पहला तो क्वेश्चन आता है कि भाई हम ये जो कर रहे हैं ना, ये किस सिद्धांत के ऊपर कर रहे हैं, ओके। तो उसका सिद्धांत है law of conservation of mass. Law of conservation of mass के तहत हम इसको बैलेंस करते हैं, ओके।
जैसे कि इसमें होता क्या है, सिंपल बात, जितनी भी चीज़ें लेफ्ट हैंड साइड में, जितने number of atoms left hand side है उतने ही राइट हैंड साइड होने चाहिए। अभी आप इसको देखो, जैसे कि यहाँ पे कितने हाइड्रो, कितने जिंक है, एक है, यहाँ पे भी एक है, यहाँ पे कितने हाइड्रोजन है, दो है, यहाँ पे भी दो है, कितने सल्फर है, एक है, यहाँ पे भी एक है, कितने ऑक्सीजन है, चार, यहाँ पे भी चार। तो बाय चांस ये रिएक्शन जो थी वो पहले से ही बैलेंस थी, लेकिन क्या सारी रिएक्शंस बैलेंस होती है? नहीं। जैसे नीचे वाली को देखो, यहाँ पे आयरन है, कितने आयरन है, एक, यहाँ पे कितने हैं, तीन, यहाँ पे कितने हाइड्रोजन है, दो, यहाँ पे भी चलो दो है, लेकिन यहाँ कितने ऑक्सीजन है, एक, यहाँ कितने हैं, चार। डिफरेंस आ गया। तो इसको बैलेंस कैसे करते हैं? तो इसका सबसे आसान तरीका है और एक लौता तरीका है हिट एंड ट्राई। बार बार ट्राई करते रहो, चांस लग गया, हो जाएगा। जैसे कि आप इसको कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे कितने ऑक्सीजन है, चार है ना, तो चलो भाई इसको चार से मल्टीप्लाई कर दिया तो ऑक्सीजन का तो निपटारा हो गया, लेकिन हाइड्रोजन यहाँ पे कितने हो गए अब, आठ हो गए, तो यहाँ पे भी आठ बना दो, इसको चार से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ पे चार हाइड्रोजन, यहाँ पे भी चार हाइड्रोजन, यहाँ पे सॉरी आठ हाइड्रोजन, यहाँ पे भी आठ हाइड्रोजन, यहाँ पे चार ऑक्सीजन, यहाँ पे भी चार ऑक्सीजन। अब बच गया बेचारा आयरन, यहाँ पे कितने आयरन है, यहाँ पे तीन आयरन है, तो इसको भी तीन से मल्टीप्लाई कर दो तो हमारा आंसर शायद ऐसा ही तो है। तो अब ये देखो रिएक्शंस के अंदर जो तुम्हारी एनसीईआरटी में दे रखी है उनको ध्यान से पढ़ना। यहाँ पे सॉलिड है, ये गैस है, ये सॉलिड है, ये गैस है, इनकी स्टेट्स को भी याद रखना क्योंकि आजकल जो क्वेश्चन है वो इससे ट्विस्ट करके बनाए जाते हैं। ओके, बट टेंशन ना लो, अपन बैठा है ना, आगे चलते हैं। कितने टाइप की Chemical Reactions होती हैं? यूजुअली हमने एनसीईआरटी ने पांच टाइप की Chemical Reaction बताई है, combinational reaction, decomposition reaction, displacement and double displacement reaction. हो उठ जाओ उठ जाओ उठ जाओ उठ जाओ उठ जाओ, double displacement reaction and redox reaction. ठीक है, तो आज हम मेनली इन दो को पढ़ेंगे, बाकी जो है ना इनको आगे पढ़ेंगे। ठीक है, मुझे भी लग रहा है तुम्हें नींद आ रही है यार। चलो, तो कॉम्बिनेशनल रिएक्शन क्या होता है साथ के साथ बताता रहूंगा सारी चीजें। कॉम्बिनेशनल रिएक्शन क्या होता है, जिसमें दो या दो से ज्यादा रिएक्टेंट्स आपस में रिएक्ट करके एक सिंगल प्रोडक्ट बनाए, सिंगल मेन प्रोडक्ट बनाए। ओके, यूजुअली जो, अब मैं इसमें ये वर्ड डाल रहा हूँ यूजुअली, यानी मेनली जो कॉम्बिनेशनल रिएक्शन होती है ना वो एक्सोथर्मिक होती है। अब ये क्या बोला है एक्सोथर्मिक? एक्सो मतलब exo means exit and thermic means heat या एनर्जी, यानी ऐसी रिएक्शन जिनमें इसके एज अ प्रोडक्ट साइड में आपको हीट भी देखने को मिलती है। पहला ही एग्जांपल है यार कैल्शियम ऑक्साइड, जो पहले घरों में सफ़ेदी होती थी ना, तो कैल्शियम ऑक्साइड को हम पानी में जब डालते थे तो क्या होता था, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाता था। अब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ साथ क्या बनती थी, हीट बनती थी। यानी इसे जब पानी में डाला जाता था, ठीक है, एक टब में पानी भर के इसको जब डाला जाता था तो पानी इतना गर्म हो जाता था, इतनी हीट निकलती थी कि पानी उबलने लग जाता था। ओके, तो नीचे लिखा भी हुआ है कैल्शियम ऑक्साइड रिएक्ट विगरसली, या विगरसली यानी बहुत तेजी से हीट निकालता हुआ, React with water and produce slaked lime. So हमारा ये जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है इसको हम क्या कहते हैं? स्लेक लाइम। और कैल्शियम ऑक्साइड को हम क्या कहते हैं? Quick lime. याद रखना, बच्चे आपस में भूल जाते हैं। ओके, कोई और एग्जाम्पल देख लो, जैसे कि burning of coal. Burning of coal में क्या होता है, जैसे कि मेनली कोल के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा? कार्बन। कार्बन को जब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलाओगे तो क्या निकलेगी? कार्बन डाइऑक्साइड। प्लस में क्या निकल रही है? हीट, जिसपे तुम हाथ सेक लेते हो यार। ओके, वाटर का फॉर्मेशन ये आपको कहाँ देखने को मिलती है? जो बड़े बड़े रॉकेट्स नासा इसरो भेजते हैं ना स्पेस में, तो उसमें क्या होता है, साइड में जो बड़े बड़े रॉकेट्स लगे होते हैं ना, जिनमें से पीछे सफ़ेद धुआं निकल रहा होता है, वो सफ़ेद धुआं कुछ नहीं वाटर ही होता है। उसमें क्या होता है, हाइड्रोजन फ्यूल होता है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न होता है तो वाटर निकलता है, प्लस में पीछे आग निकलती हुई दिख नहीं रही, आग लगेगी। ओके, आगे चलते हैं। नोरा फतेही को याद मत करने लग जाना, हाय गर्मी। <laughs> बच्चे भी ना इधर उधर भागते लग जाते हैं। ओके, नेचुरल गैस, कोई भी नेचुरल गैस हो, जैसे तुम्हारे घर में सिलेंडर है उसके अंदर भी आपको गैसेस मिलेंगी, प्रोपेन ब्यूटेन वगैरह टाइप की, उसको छोड़ो भी, जब चौथा चैप्टर आएगा तब पढ़ेंगे। तो मीथेन को जब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड वाटर प्लस में क्या निकल रही है? एनर्जी, हीट निकल रही है। ओके, एक्सोथर्मिक रिएक्शन वही बता रखा है, ऐसी रिएक्शन होती है जिसमें हीट का रिलीज हो रहा हो, ठीक है, आसपास का टेम्परेचर वो बढ़ा रही हो, रेज कर रही हो, टेम्परेचर को बढ़ा रही हो। ओके, जैसे कि एक ये क्वेश्चन तुम्हारे एनसीईआरटी में भी है, देखो वीडियो के साथ मेरे साथ जुड़े रहोगे तो वीडियो के बीच में मैं तुम्हें काफ़ी सारी चीज़ें बताता रहूँगा। जैसे एनसीईआरटी का क्वेश्चन है कि why respiration is taken as a exothermic reaction. Respiration जो करते हैं, रेस्पिरेशन मतलब सांस लेना नहीं, वो ब्रीथिंग होता है। रेस्पिरेशन होता है कि भाई जब हमने खाना खा लिया, उसको छोटे छोटे पार्टिकल्स में हमने तोड़ लिया। सबसे छोटा पार्टिकल किस में तोड़ते हैं हम? ग्लूकोज में, ठीक है, ग्लूकोज, ग्लूकोन डी वाला मत समझ लेना इसको, ठीक है, ग्लूकोन में, ग्लूकोज में इसको तोड़ लिया। तो ये कहाँ जाता है? हमारे सेल्स के अंदर जाता है ब्लड के थ्रू, और ऑक्सीजन जो हम ले रहे हैं वो भी ब्लड के थ्रू सेल्स में जाती है। तो सेल में होता क्या है, सेल के माइटोकॉन्ड्रिया में जब हम ग्लूकोज और ऑक्सीजन की रिएक्शन कराते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, जो हम सांस के थ्रू बाहर निकाल देते हैं। लड़कियां अपनी सांसों को अभी से याद मत करने लग जाना। ओके, प्लस में वाटर निकलता है, ठीक है, जो हमारे सेल में यूज होता है, प्लस में एनर्जी निकलती है। हमें प्रोडक्ट साइड में एनर्जी मिल रही है, इट मीन्स ये कैसी रिएक्शन हुई? एक्सोथर्मिक। तो तुम्हें ये लिखना है। ओके, आगे चलते हैं। एक्सोथर्मिक का उल्टा होता है एंडोथर्मिक। एंडो मीन्स जिसमें एंटर कर रही हो, ठीक है, यानी जहां से हीट को आपको एंटर करना पड़े उसको चलाने के लिए, यानी हीट क्या हो रही है? एब्जॉर्ब हो रही है। वहां पे क्या हो रही थी? रिलीज हो रही थी। ये क्या कर रहा है? आसपास की चीजों को ठंडा कर रहा है। ओके, तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन में एक्सोथर एंडोथर्मिक होती है। डिकम्पोजिशन रिएक्शन कैसी होती है? एंडोथर्मिक। यानी इस रिएक्शन को आपको ऑन करने के लिए, इस टाइप की रिएक्शन को ऑन करने के लिए आपको हीट देनी पड़ेगी। और इसमें क्या होता है, एक सिंगल प्रोडक्ट से, एक सिंगल रिएक्टेंट से मल्टीपल प्रोडक्ट्स बनते हैं। जैसे ये देख लो, F E S O four को जब हमने हीटअप किया तो क्या बना, F E two O three plus में sulphur dioxide and sulphur trioxide. एक से तीन बच्चे पैदा हो गए यार, क्या बात है, क्या कैपेसिटी है। ओके, आगे चलते हैं। <laughs> इसको हमने क्या करना पड़ा, इसको हीटअप करना पड़ा। तो ऐसे ही एक एनसीईआरटी का क्वेश्चन है कि किंतु परंतु बच्चों कि कॉम्बिनेशनल रिएक्शन को डिकम्पोजिशन से कंपेयर करते हैं तो ये आपस में उल्टी उल्टी हैं, क्यों? तो इसको बता देते हैं। कॉम्बिनेशन डिकम्पोजिशन में क्या हो रहा है, एक से दो से ज़्यादा प्रोडक्ट बन रहे हैं, एक रिएक्टेंट से दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट बन रहे हैं। वहाँ पे क्या था, दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट मिलके एक प्रोडक्ट बना रहे थे। ये कैसी होती है, एंडोथर्मिक होती है। ये कैसी होती है, एक्सोथर्मिक होती है। तो that is why this is the reason. Okay, that is why this is the reason. क्या लाइन बन गई, क्या बात है। ओके, कैल्शियम कैल्शियम कार्बोनेट को जब हम हीटअप करते हैं तो क्या बनता है, calcium oxide and carbon dioxide. तो हमने हीट देनी पड़ी, हमें एनर्जी देनी पड़ी, इसने एनर्जी को एब्जॉर्ब किया। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क करके रह लेना। लेड नाइट्रेट को जब हम हीटअप करते हैं, या आगे मैं जब इसको एक्सप्लेन करूँगा, जब एनसीईआरटी के क्वेश्चन वगैरह होंगे उसमें भी ये होगी, उसमें पिक्चर्स के थ्रू भी बताऊंगा मैं आपको कि जब लेड नाइट्रेट को हीटअप करते हैं तो लेड ऑक्साइड प्लस में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, जिसका कलर क्या होता है, ब्राउन, ये याद रखना, ठीक है। लेड ऑक्साइड का कलर होता है येलो, ठीक है, ये भी याद रखना, और ऑक्सीजन निकलती है। अब कमेंट सेक्शन में सभी बच्चों को क्या बताना है कि लेड नाइट्रेट, लेड नाइट्रेट का कलर क्या होता है। ओके, एक सेकेंड, चलो इसका ये तुम्हें बताना है कमेंट सेक्शन में, जो बताएगा उसको मेरी तरफ से एक चॉकलेट। ओके, यही होता है यार बच्चों को, और क्या दे। <laughs> आगे चलते हैं। सिल्वर क्लोराइड, सिल्वर क्लोराइड हो, सिल्वर ब्रोमाइड हो, उसको जब भी हम धूप के अंदर रखेंगे तो वो अपना कलर चेंज कर देगा, किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ग्रे में, या सिल्वर कलर कह सकते हो, एक ही बात है। तो इसने क्या किया, सिल्वर क्लोराइड ने सनलाइट की एनर्जी, सन की energy, solar energy, heat energy, light energy, कुछ भी कह सकते हो, मेनली आप कहोगे सोलर या लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करके किस में चेंज हो गया, सिल्वर और क्लोरीन गैस अलग से निकल गई। ओके, ये आपके एनसीईआरटी में पेज नंबर I think तेरह के ऊपर आसपास में लिखा हुआ है। ओके, आगे चलते हैं। सेम सिल्वर ब्रोमाइड के साथ है। सिल्वर ब्रोमाइड को जब सनलाइट के ऊपर, मतलब सनलाइट उसके ऊपर डलती है तो सिल्वर अलग हो जाता है और ब्रोमीन गैस इवेपोरेट हो जाती है। ओके, लास्ट कौन सा तरीका रह गया, यही है। डिकम्पोजिशन करने के तीन तरीके हैं, या तो आप उसको हीट दो एज अ एनर्जी, या उसे लाइट एनर्जी दो, और लास्ट है कौन सी, इलेक्ट्रिक एनर्जी। तो अब हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक एनर्जी जब हम देते हैं और उसके थ्रू हम डिकम्पोजिशन कहते हैं करते हैं तो उसे कहते हैं इलेक्ट्रोलिसिस। और हम किसका इलेक्ट्रोलिसिस देख रहे हैं, वाटर का। आपको सभी को पता है कि जो प्योर वाटर होता है ना, वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करता। तो क्या ये करेगा? बिल्कुल भी नहीं। इसकी मम्मी ने मना किया, बिल्कुल भी नहीं। तो क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा सा बिगाड़ देंगे। क्या करेंगे, इसके अंदर थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा एसिड डाल देंगे। तो क्या होगा, जिसकी वजह से जो वाटर है वो किसमें टूटने लग जाएगा? H पॉजिटिव और O नेगेटिव आयंस में। अब देखो O नेगेटिव ये क्या है? एनायन, ठीक है, और ये क्या है? H पॉजिटिव कैटायन। तो पॉजिटिव चार्ज किसकी तरफ जाएगा? नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ। इसके ऊपर मैंने हमने इलेक्ट्रिसिटी लगा रखी है ना, हमने बैटरी से जोड़ रखा है, तो पॉजिटिव आयन किसके पास जाएगा? नेगेटिव इलेक्ट्रोड यानी कैथोड के पास, समझे। और जो एनायन है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है वो किसके पास जाएगा? पॉजिटिव इलेक्ट्रोड के पास यानी कैथोड के पास। ये देखो पॉजिटिव के पास कौन गया? ऑक्सीजन। यहाँ पे जो ये इतना एरिया भर गया है ना, यानी इसमें ऑक्सीजन है। और ये जो कैटायन के पास गया है ना, कैथोड, कैथोड के पास गया है, वो क्या है हमारा ऑक्सीजन, सॉरी हाइड्रोजन। तो आप एक बार देख सकते हैं इसकी वॉल्यूम, हाइड्रोजन की वॉल्यूम ऑक्सीजन की वॉल्यूम से डबल है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं ये किस वॉल्यूम में टूटेंगे, तो हाइड्रोजन की वॉल्यूम होएगी दो और ऑक्सीजन की वॉल्यूम होएगी एक। ओके, अगर आपसे पूछ लिया जाओ किस मास के रेशो में, तो देखो हाइड्रोजन यहाँ पे कितनी है, अगर जैसे मैं इसको बैलेंस करूँ, एक बारी मिटाना पड़ेगा बच्चों, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, बस एक सेकेंड में मिटा देता है Mogambo. Okay, one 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 दिल जरा रुक जा, जरा गाना अच्छा नहीं गाता यार। <laughs> चलो, जब एक सेकेंड, वाटर को हमने डिकम्पोज किया इलेक्ट्रिसिटी के प्रेजेंस में, इलेक्ट्रोलिसिस करी, तो क्या बना? वाटर प्लस में ऑक्सीजन। तो इसको बैलेंस करना पड़ेगा। यहाँ पे कितने वाट ऑक्सीजन है, यहाँ पे एक ऑक्सीजन है, यहाँ कितने हैं दो, तो इसको पूरे को दो से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ पे भी दो ऑक्सीजन हो गए, यहाँ पे भी दो ऑक्सीजन हो गए। लेकिन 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 किंतु परंतु जीव जंतु, यहाँ पे कितने हाइड्रोजन हैं, यहाँ पे चार हाइड्रोजन है, तो यहाँ पे दो हैं, इसको दो से मल्टीप्लाई करोगे तब बनेगी बात। तो अब ये इक्वेशन बैलेंस हो गई। तो एक हाइड्रोजन का वजन होता है एक, यहाँ पे कितने हैं चार, तो कितना वजन हो गया चार। एक ऑक्सीजन का वजन होता है सोलह, यहाँ कितने ऑक्सीजन है दो, तो कितना हो गया बत्तीस। तो एक टाइप से देखा जाए चार रेशो बत्तीस, आपस में काटोगे तो वन रेशो एट, ये किसका रेशो है, इनके मासेस का रेशो है। अगर वॉल्यूम का पूछा जाए तो टू रेशो वन। बस मेरे प्यारे बच्चों, आज की कहानी यहीं ख़त्म होती है। प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को बताएं, रेट करें, रिव्यू करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। जिसको चॉकलेट चाहिए वो लेड नाइट्रेट का नंबर, वो <laughs> नंबर कह रहा हूँ, कलर बताएगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही। कल मिलते हैं नए लेक्चर के साथ और अच्छी चीज़ों को हम पढ़ेंगे जो हमारे बोर्ड्स में काम आएगी। अच्छे नंबर लाओगे यार, घर वालों को जो कहोगे वो करेंगे। ओके, तो आज की क्लास हम यहीं ख़त्म करते हैं। थैंक यू फॉर मेरे साथ इतनी देर झेलने के लिए, कोई बड़ी मुश्किल से झेल पाता है। ओके, चलो आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। गुड नाइट, टाटा, शब्बा खैर, बाय बाय।